सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं TATA POWER कंपनी लिमिटेड के बारे में। तो दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग इस स्टॉक के बारे में जानते हैं, कुछ लोग इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं और कुछ ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं। तो आज हम बात करेंगे कंपनी के बारे में। टू बी ऑनेस्ट, कंपनी की तीन काफ़ी अच्छी न्यूज़ निकल कर आई है, जिसको देखते हुए मुझे पर्सनली ये लगता है कि लॉन्ग टर्म में इस कंपनी में जो आज के डेट में इन्वेस्टेड है वो भी पहले से, उसको काफ़ी अच्छा मुनाफा होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो क्या है वो तीन न्यूज़ और किस वजह से मैं कह रहा हूँ कि कंपनी में काफ़ी पोटेंशियल है लॉन्ग टर्म में अच्छा ग्रोथ दिखाने के लिए, वो सारी बातें आज हम इस वीडियो में जानने को मिलेंगी। तो without wasting any time let's start the video. तो सबसे पहले हम बात करते हैं कंपनी के बारे में। आप लोगों में जैसे को पता है, कंपनी का आज के रेट में जो मार्केट कैप चल रहा है वो लगभग सेवेंटी सिक्स थाउजेंड करोड़ का है। PE ratio 22 का है। कंपैरिजन करेंगे अगर आप इंडस्ट्री के लेवल पे तो नो डाउट कंपनी आज के डेट में एक अंडर वैल्यूड स्टॉक परफॉर्म कर रहा है। आरओसी की बात करें तो 12 का है, आरओई की बात करें वो भी 12 का है। तो पर्सनली बोलूँ अगर कंपैरिजन करेंगे इंडस्ट्री के लेवल पे तो एवरेज परफॉर्म कर रहा है। ओपीएम मार्जिन भी कंपनी का यहाँ पे 15% देखने को मिल रहा है। हालांकि एक लौता रीजन जो कंपनी का सबसे बड़ा कंसर्न क्रिएट करता है वो है डेप्ट, जो कि काफ़ी बड़ा है, प्लस कंपनी का कैश फ्लो भी नेगेटिव चल रहा है। पर एनम जो कंपनी नेट प्रॉफिट अर्न करते हैं वो लगभग थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड करोड़ का है और कंपनी का लगभग ग्यारह हज़ार करोड़ के लगभग कैश इक्विवेलेंट्स पड़े हुए हैं। तो ओवरऑल मैं कह सकता हूँ यहाँ पे आपको चार्ट पैटर्न ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। देन बात करते हैं क्या है वो तीन न्यूज़ जिसकी वजह से कंपनी आज के रेट में मुझे पर्सनली अच्छी लग रही है। तो न्यूज़ नंबर वन है, कंपनी ने अपनी कैपेसिटी को बढ़ाने की कोशिश करी है। 2.5 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी एनुअली कैपेसिटी को बढ़ाने का प्लान कर रही है। ये समवेयर अराउंड 2.2 2.5 है। मैं कहता हूँ अगर कंपनी 2 पॉइंट गीगावाट भी अगर बढ़ा देती है समवेयर अराउंड, तो ये कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन में काफ़ी मैसिव चेंज लेके आने वाला है। तो ये काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है जो कंपनी ने लिया है आने वाले विजन्स को लेते हुए, जो कि एक पहला काफ़ी अच्छा न्यूज़ निकल के आ रहा है। सेकंड नंबर पर आता है, कंपनी ने अभी रिसेंटली कंपनी को एक प्रोजेक्ट मिला है जो इसका वर्थ रखता है लगभग तेरह हज़ार करोड़ का महाराष्ट्र डेवलपमेंट में, जिसमें कंपनी का लगभग 2800 मेगावाट हाइपर प्रोजेक्ट कंपनी को आज के डेट में मिला है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। लॉन्ग टर्म में कंपनी को इससे भी फायदा होता हुआ देखने को मिल सकता है। देन बात करते हैं अपने थर्ड न्यूज़ के बारे में। कंपनी ने रिसेंटली अभी एक डील क्लोज करी है टाटा मोटर्स के साथ रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर लगभग नाइन मेगावाट के ऊपर। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा न्यूज़ निकल के आ रहा है जो कि आज ही के दिन निकला है। तो ये भी आज के दिन का एक काफ़ी अच्छा न्यूज़ निकल के आ रहा है। तो टू बी ऑनेस्ट मैं पर्सनली इन तीनों न्यूज़ से काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हूँ। और मैं कहता हूँ इन तीनों में से ये दो न्यूज़ तो आपको कंफर्म है, और इसमें अगर कंपनी ने अपना 80 टू 90 परसेंट भी अचीवमेंट पार करी है तो कंपनी में एक मैसिव चेंज आता हुआ देखने को मिलेगा। अब काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स को ये सारी चीज़ें समझ नहीं आती। मैं उसका छोटा सा आपको एक लाइव एग्जांपल देता हूँ कि ये चीज़ें इंपॉर्टेंस क्यों रखती है, like compounded sales growth, profit growth और सी ए जी आर।
इसमें आप सिंपल ही देखिए टेन ईयर्स में फाइव परसेंट है, फाइव ईयर्स में फिफ्टीन परसेंट है, ये सेल्स ग्रोथ की बात कर रहा हूँ, और लास्ट थ्री इयर्स में लगभग ट्वेंटी फोर परसेंट है, जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ा है। अगर आप बात करें प्रॉफिट ग्रोथ की तो वह लगभग थर्टी नाइन परसेंट था, जो कि बढ़ के फोर्टी फाइव परसेंट हुआ है, और आज के डेट में लगभग one hundred thirty three percent हुआ है लास्ट थ्री ईयर्स का। और सेम वही अगर आप सी ए जी आर ग्रोथ में देखेंगे तो वो फिफ्टी सेवन परसेंट आपको देखने को मिल रहा है लास्ट थ्री ईयर्स का। इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है, अगर आप लास्ट थ्री इयर्स का कंपनी का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो जो स्टॉक आज पहले के टाइम पे सिक्सटी वन रुपीज़ में ट्रेड कर रहा था समवेयर अराउंड ट्वेंटी ट्वेंटी में, आज के रेट में वही स्टॉक समवेयर अराउंड 239 पे ट्रेड कर रहा है। दैट इज़ अ रीज़न जो कि आपको उस चीज़ पे फोकस करना चाहिए और वो चीज़ की अर्निंग कैसे होती है, इन सारे छोटे छोटे न्यूज़ पे ही बड़े बड़े इन्वेस्टर्स ध्यान देते हैं और उनके बेसिस पे अपनी इन्वेस्टमेंट्स को बढ़ाते और घटाते हैं, जिससे लॉन्ग टर्म में आपने देखा होगा काफ़ी सारे बड़े इन्वेस्टर्स का नाम निकल के आता है जो कि काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बुक करते हैं इन्हीं जैसी कंपनीज़ में। सो आई होप आपको पता चल चुका होगा ये चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट्स क्यों रखती हैं। देन बात करते हैं कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट्स के ऊपर। तो आप देख पा रहे हैं अभी रिसेंटली कंपनी ने अपने ऑल टाइम हाई पे क्वार्टर रिजल्ट क्लोज करा है लगभग फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ का, जिसमें कंपनी ने नेट प्रॉफिट जो बुक करा है वो है लगभग इलेवन हंड्रेड फोर्टी वन करोड़ का, और जो प्रॉफिट मार्जिन कंपनी ने बुक करा है वो है लगभग एटीन परसेंट का। तो ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कंपनी ने अभी तक का सबसे बेस्ट क्वार्टर रिजल्ट यहाँ पे परफॉर्म करके दिखाया है। और टू बी ऑनेस्ट अगर कंपनी इसी रेट से परफॉर्मेंस देगी तो मेरी नज़र में मैं यही कहना चाहूँगा कि कंपनी लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा रिटर्न्स प्रोवाइड करने का पोटेंशियल रखती है। सो आई होप आपको ये सारे पॉइंट्स समझ में आए गए होंगे। देन बात करते हैं टारगेट्स को लेके, तो अभी के हिसाब से जिस हिसाब से कंपनी की प्लानिंग है उसको देखते हुए अगर कंपनी का स्टॉक प्राइस आने वाले थ्री इयर्स में 500 को क्रॉस करता है तो मैं कहीं से भी शॉक नहीं होऊंगा। इट मीन्स कि कंपनी का आप एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं। हालांकि अगर आप बात करें फ्रेश बाइंग को लेके तो यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत करेक्शंस का इंतजार करना पड़ेगा। मे बी आपको एक अच्छी डेप्थ भी देखने को मिल सकती है आने वाले कुछ टाइम पे, या तो ब्रेकआउट होगा या फिर ब्रेकडाउन होगा। उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी टाइम से यहाँ पे कंपनी मोमेंटम ले रही है, जिसको देखते हुए आपको अपना डिसीजन लेना है। हालांकि डिसीजन लेने से पहले आप अपनी तरफ से अपनी रिसर्च ज़रूर करिएगा। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इसी प्रकार की कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज़, अपडेट्स और स्टॉक से रिलेटेड वीडियोज़ को अगर आप जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा। जल्दी मिलते हैं दोस्तों ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपके पास थोड़ा सा और समय है इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो मेरी ये यूनियन वर्सेस आईडीएफसी बैंक वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा, जो कि लॉन्ग टर्म में आपको एक काफ़ी अच्छा रिटर्न्स लाने के देने का पोटेंशियल रखता है। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and good bye, enjoy this video.